क्या कभी आपने सेफ्टी पिन की सहायता से बर्तन क्लीन किए हैं फ्रेंड? हेलो दोस्तों, मैं हूं Babita, स्वागत करती हूं आपका पल पल रियल व्लॉग में। तो फ्रेंड, देर न करते हुए आज की वीडियो शुरू कर लेते हैं और देखते हैं सबसे पहली टिप्स। अक्सर होता है कि जब भी हम अपने घरों में नई जीन्स की पैंट खरीद के लेके आते हैं तो आपने नोट किया होगा जो उसमें ये वाला बटन लगा हुआ होता है, जब इस बटन को मतलब के बंद करने की कोशिश करते हैं, लगाने की कोशिश करते हैं, तो आपने देखा होगा एक तो ये लगता नहीं है। अगर हम इसे ज़बरदस्ती लगाते हैं तो हमारे जो नेल में या मतलब हमारे हाथ में बहुत ज़्यादा दर्द होने लगता है और हम सही से इस बटन को लगा ही नहीं पाते हैं। बहुत ज़्यादा मशक्क़त हमें करनी पड़ती है और काफ़ी समय भी लग जाता है। तो आपने लेना है सेफ्टी पिन और सेफ्टी पिन को आपने करना क्या, इस बटन में ना लगा लेना है इस तरीके से, जैसे मैं लगा के बता रही हूँ ना आपको, वैसे ही बस आपने सेफ्टी पिन को इसमें एडजस्ट कर लेना है। अब देखिए फ्रेंड, आप इसके हॉल में ये जो काज होता है दूसरी साइड में, इसके अंदर से सेफ्टी पिन को निकालते हुए देखिए बटन आप लगा लीजिएगा। कितने इजीली तरीके से बटन आप लगा पाएंगे ना, आप खुद इसे एक बार लगा के देखिएगा, आपको बहुत अच्छी ये टिप्स लगने वाली है। तो देखिए कितने इजी तरीके से हमने ये टाइट काज में भी ये बटन लगा के रेडी कर लिया है। आशा करती हूँ ये टॉपिक आपको पसंद आया होगा। अब देखते हैं इसका अगला टॉपिक, ये भी जीन्स पैंट को ही लेकर होने वाला है। फ्रेंड, अक्सर होता है कि आपने नोट किया होगा कि कभी-कभी ना ये जिप होती है यानी कि चैन होती है ना, ये लूज़ हो जाती है, बंद करते हैं और ये हमें पता भी नहीं चलता है कि कब ये खिसक के नीचे पहुंच गई यानी कि खुल गई है। बहुत प्रॉब्लम हो जाती है कभी-कभी, तो हमें मतलब कि बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी का सामना भी उठाना पड़ जाता है। तो अगर आपकी चैन कभी ये लूज़ हो जाए, अपना आप खुलती रहे बार बार, तो आपने देखिए एक जुगाड़ कर लेना है पहले ही पैंट को पहनने से पहले। देखिए आपने करना है क्या, ये जो जिप है ना, इसमें आपको ये बस ये बारीक वाला छल्ला लगाना है। ये देखिए इस तरीके से ये जिप में एक छोटा सा आपने होल देखा होगा, इसी होल के अंदर से इस छल्ले को रबड़ के आपने सेट कर लेना है। जैसे मैंने आपको वीडियो में बताया ना, वैसे आपने इस रबड़ के छल्ले को इस चैन के अंदर से सेट कर लेना है, जैसे मैं करके दिखाई हूँ बिल्कुल। और बाद में आपने करना है क्या, चैन बंद करने के बाद आप इस बटन में ना इस रबड़ को अटका दीजिएगा, फिर आप इसे बटन को बंद कर लीजिएगा, ना तो ये रबड़ दिखाई देगी और ना ही जो आपकी जिप है वो नीचे खिसक के जाएगी यानी कि खुलेगी बार बार। तो है ना कितनी कमाल की टिप्स है फ्रेंड, छोटी सी टिप्स है लेकिन बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है, आप इसे ट्राई कर सकते हैं। अब नेक्स्ट टिप देखते हैं जीन्स की पैंट की फोल्डिंग को लेकर। तो देखिए फ्रेंड, हमारे घरों में कपड़े तो काफ़ी सारे होते हैं और हम या तो ऐसी मोड़ तोड़ के रख देते हैं या फिर हमारे गोदरेज में कपड़े इतने सारे हो जाते हैं कि हमें टेंशन हो जाती है स्पेस की। अब कैसे कपड़े रखें, कपड़े काफ़ी सारे हो जाते हैं, तो आपने करना कुछ नहीं है ज़्यादा, आपने देखिए इस तरीके से पैंट को फोल्ड करना है। कपड़ों की फोल्डिंग तो बहुत सारी होती है, लेकिन देखिए अगर एक भी कपड़े को फोल्ड करके हम सही से रखते हैं तो बहुत सारा स्पेस हमारा वैसे ही बच जाता है गोदरेज में। तो यहाँ पर देखिएगा फ्रेंड, कितने सरल तरीके से मैं आपको इस जीन्स पैंट की फोल्डिंग बता दी हूँ। बहुत अच्छे से फोल्ड हो जाती है। और इसकी फोल्डिंग की एक खासियत ये होती है कि जब भी आप इसे फोल्ड करके रखेंगे ना, कैसे भी आप रख दीजिए, इसकी जो लेयर है यानी कि तय है वो खुलने वाली नहीं है। बहुत अच्छे से ये आप इसकी तय बना के रख पाएंगे और ये बिल्कुल भी खुलने वाली नहीं है फ्रेंड। आइडिया अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। अब नेक्स्ट टिप देख लेते हैं जूते की। देखिए जूते तो हमारे घरों में सभी पहनते हैं, हमारे बच्चे होते हैं, हस्बैंड होते हैं, हम होते हैं। और जब हम इसे निकाल के रख देते हैं शाम को, तो आपने देखा होगा अभी गर्मियों का मौसम है और गर्मियों में ना छिपकली हो जाती हैं बहुत ज़्यादा और उनके छोटे छोटे बच्चे हो जाते हैं, यहाँ तक कि वो सूज के अंदर भी घुस के बैठ जाते हैं और सुबह जल्दबाजी में हम ध्यान नहीं करते हैं और सूज को ऐसी पहनना शुरू कर देते हैं, पैर डाल देते हैं, जिससे कभी कभी वो हमारे पैर में काट भी सकते हैं, यहाँ तक कि सांप भी घुस के बैठ जाता है। तो फ्रेंड आपने करना क्या, एक छोटी छोटी सी प्याज आपको लेके रखनी है सूज के लिए अलग से, बस वही आपने रात के समय में डाल देनी है। इसकी स्मेल से ना कोई भी चीज़ जूते में नहीं बढ़ के बैठेगी, छिपकली, मक्खी, मच्छर, कॉकरोच या सांप वगैरह कुछ भी इसके अंदर घुस के नहीं बैठेगा। और फिर सुबह में जब आप यूज करें यानी कि पहने जूते को, तो प्याज निकाल कर अलग रख दीजिएगा, वो जो जूते की प्याज है आप अलग में ही रखिएगा फ्रेंड। बहुत अच्छी सी टिप्स है, बहुत ही हेल्पफुल है। अब देखते हैं नेक्स्ट टिप्स सिंदूर को लेकर। हम लेडीज़ें क्या करती हैं, कुमकुम तो सभी लगाती हैं फ्रेंड, और कुमकुम लगाना भी चाहिए सुहागनों को, लेकिन प्रॉब्लम ये होती है जैसे कि अभी गर्मी का सीज़न है और गर्मियों में तो पसीना बहुत ज़्यादा आता है और पसीने में ये जो सिंदूर होता है ना हमारे माथे पे से बह जाता है, जो देखने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो अब हम करें क्या कि सिंदूर हम लगा भी लें सूखा और ये हमारे माथे पर बहे बिना, जहाँ हम लगाएं वैसा का वैसा ही ये लगा रहे। तो देखिए फ्रेंड, ऐसी नॉर्मल तरीके से जब हम सिंदूर लगा लेते हैं तो हमारे माथे पे से ये गिर जाता है। तो सबसे पहले आपने इस टिप्स को फॉलो कर लेनी है, खासकर आप गर्मियों के टाइम पे तो फॉलो कर ही सकते हैं इसे। आपने वैसलीन लेना है थोड़ा सा और अपनी मांग पे लगा लेना है। देखिए इस तरीके से जैसे मैं लगा के दिखा रही हूँ ना आपको, हाथ पे लगा के दिखा देती हूँ। तो आपको सिंदूर भरने से पहले मांग में ये वैसलीन लगा लेना है, थोड़ा सा लगा लीजिएगा, हल्का सा। अब उसके बाद क्या आप सिंदूर को लगाएंगे ना जो फ्रेंड, तो ये जो सिंदूर होगा आपका वहीं के वहीं चिपक जाएगा, यानी कि माथे पे जहाँ पे भी आप अपनी मांग में इसे लगाएंगे, माथे पे मांग में, तो ये वहीं फिक्स हो जाएगा, यानी कि गिरेगा नहीं और ना ही ये बहेगा। ये वैसलीन की सहायता से इतने अच्छे से फिक्स हो जाता है कि ये अपने आप नहीं हटने वाला है फ्रेंड। टिप्स तो ये छोटी सी है, लेकिन हम लेडीज़ों के लिए तो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है फ्रेंड। ऐसी ऐसी टिप्स आप शेयर भी कर दीजिए, जैसे कि और बहनों को भी हमारी थोड़ी सी मदद मिल सके। और बहुत अच्छी सी टिप्स है फ्रेंड। ये देखिए इस तरीके से आप सिंदूर को लगा लेंगे ना तो बिल्कुल भी सिंदूर नहीं नीचे गिरने वाला है। तो है ना कमाल की टिप्स फ्रेंड, आप इस तरीके से अपना सिंदूर गर्मियों में लगा सकती हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट टिप्स। तो यहाँ पर मैंने लिया हुआ है ये छोटा वाला हैंकी। आप किचन में बड़ा वाला हैंकी यूज करते होंगे, टॉवल यूज करते होंगे, तो जो भी यूज करते हैं आप समझ लीजिए, जैसे कि हम हाथ पोंछते रहते हैं और किसी खूंटी में या कील में से टांग देते हैं, लेकिन होता क्या है ना, ये फिसल के नीचे गिर जाता है बार बार। आपने नोट भी किया होगा, कभी-कभी हम जल्दबाजी में बिना देखे खूंटी को ऐसी टांग देते हैं तो ये गिर जाता है। अब हम करें क्या ऐसा कि ये टंगा भी रहे और हम हाथ से पोंछते भी रहें। तो आपने लेनी है कोई भी एक प्लास्टिक की चूड़ी या फिर मेटल की चूड़ी, कांच की चूड़ी नहीं लीजिएगा आप। और आपको करना क्या है, इसका एक कॉर्नर पकड़ते हुए रुमाल का इस तरीके से इस चूड़ी को आपने सेट कर लेनी है, वो भी सेफ्टी पिन की सहायता से। सेफ्टी पिन बहुत अच्छा होता है फ्रेंड, बहुत सारी चीज़ों में यूज भी होता है, चाहे तो आप सुई धागे से भी इसे सेट कर सकते हैं, लेकिन देखिए सेफ्टी पिन से ये सेट करना बहुत ज़्यादा आसान था, इसीलिए मैंने इसमें एक पिन लगा दी है। अब आप इसे ना अपने किचन में कहीं पर भी टांग दीजिए तो ये आराम से टंगा रहेगा और ये नीचे उतर कर नहीं गिरेगा। कैसे भी आप अपने हैंड इससे पहुँचते रहिएगा, लेकिन ये नीचे नहीं गिरेगा, आराम से कील खूंटी में जहाँ पे भी आप इसे टांगेंगे टंगा रहेगा। तो है ना कमाल का आइडिया फ्रेंड, आपकी जो पुरानी सी चूड़ी है वो भी यूज में आ जाएगी और आपका जो टॉवल है बार बार नीचे गिर के गंदा भी नहीं होगा, तो आपको बार बार ये वॉश करना भी नहीं पड़ेगा। तो है ना, आप भी इसे यूज कीजिएगा और अपने बढ़ते कामों को आसान कीजिएगा। अब इसके अगली जो टिप्स है फ्रेंड वो भी काफ़ी यूजफुल होने वाली है। तो यहाँ पर देखिएगा हमने लिए हुए हैं ये बर्तन। तो आप सोचोगे कि ये बर्तन क्लीन है, लेकिन इन्हें मैं क्लीन करके दिखाऊंगी। आपने सोचा भी नहीं होगा कि जो क्लीन हमारे बर्तन है इसमें से इतनी सारी डस्ट और भी निकल सकती है, गंदगी निकल सकती है। तो मैं आपको दिखाती हूँ, मंजे हुए बर्तन है बिल्कुल, मैं बहुत अच्छे से बर्तनों को मांजती हूँ, लेकिन फिर भी मैं आज आपको इसमें से गंदगी निकाल के दिखाने वाली हूँ। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड, ये प्लेट वगैरह जो होती हैं तो मैं क्लीन करती रहती हूँ, क्योंकि इसकी जो किनारी होती है बंधी हुई, इसमें बहुत सारे फूड पार्ट होते हैं या फिर डिश वॉश होता है या फिर जो हम स्क्रबर यूज करते हैं मांजने वाला बर्तन का जूना होता है वो भी फंस जाता है इसमें, जो कि हमारी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल होता है, नुकसानदेह होता है। तो यहाँ पर देखिएगा फ्रेंड, ये तो मैंने क्लीन कर ली है, इसमें तो ज़्यादा गंदगी नहीं निकली है। अब हम करते हैं क्लीन इस कुकर के ढक्कन को। तो हम लेडीज़ से बहुत जल्दबाजी में कुकर का ढक्कन भी मांज देती हैं, ऊपर ऊपर से बहुत जल्दबाजी में मांज लेती हैं, लेकिन हमें ये ध्यान नहीं रहता है कि जो इसकी जहाँ पे सीटी लगाने वाला पार्ट होता है, ये पाइप जैसा, इसमें बहुत सारी गंदगी रुकी हुई होती है। मैं आपको दिखा दे रही हूँ फ्रेंड, आप भी अगर इस तरीके से करेंगे ना पिन की सहायता से क्लीन, तो बहुत अच्छे से क्लीनिंग कर पाएंगे कुकर की ढक्कन की। अब देखिए फ्रेंड कितने अच्छे से मैं क्लीन कर पा रही हूँ। अगर आपने विश्वास नहीं है तो अभी आप अपने कुकर का ढक्कन उठाइएगा और क्लीन करके देखिएगा, आप खुद देखेंगे उसके अंदर से कितने फूड पार्ट जो होते हैं वो निकलेंगे। ये देखिए काला काला कचरा सा आपको निकलता हुआ दिखाई भी दे रहा होगा, क्योंकि ये ऐसा होता है ना, हम अंदर की तरफ से इसे तो साफ नहीं कर पाते हैं, बस ऊपर ऊपर से क्लीन कर लेते हैं। और इसकी साइडों में भी देखिए फ्रेंड, ये इस तरीके से, ये देखिए कितनी सारी गंदगी इसमें से निकल रही है। और फिर जब हम दोबारा खाना बनाते हैं तो खाने में चली भी जाती हैं, जिससे कि हमारा पेट ख़राब हो जाता है, हमें पेट से संबंधित काफ़ी सारी बीमारियां लग जाती हैं। यहाँ पर देखिएगा मैं बहुत अच्छे से क्लीन कर लूँगी आज इसे, और कितनी सारी डस्ट इसके अंदर से निकलेगी देखकर आप खुद हैरान रह जाएंगे। जबकि मैं तो इन सब चीज़ों को फॉलो करती हूँ, इन टिप्स को फॉलो करती हूँ और क्लीनिंग करती रहती हूँ अपने बर्तनों की भी। एक सेफ्टी पिन की सहायता से आप बहुत अच्छे से इस कुकर के ढक्कन की डीप क्लीनिंग कर पाएंगे। मोटी झोटी क्लीनिंग तो हम सभी लेडीज़ें कर लेती हैं, लेकिन डीप क्लीनिंग हम नहीं करती हैं। आप देख पा रहे होंगे कि कितनी डस्ट गंदगी इसके नीचे से, मतलब अंदर से ढक्कन के निकल रही है। ये देखिएगा पिन ऐसी चीज़ होती है कि अंदर तक इसके सुराग में जा रहा है तो अच्छे से ये क्लीनिंग कर पा रहा है। ये देखिएगा आप सुई भी ले सकते हैं, लेकिन सुई इससे इतना अच्छे से नहीं होता है जितने अच्छे से हम पिन से कर पाते हैं।
क्योंकि पिन को थोड़ा बहुत हम मोड़ भी लेते हैं लेकिन सुई को हम मोड़ नहीं पाते हैं, इसलिए पिन से बहुत अच्छे से क्लीनिंग हो जाती है। तो क्या आपने सोचा होगा फ्रेंड कि इतनी सारी गंदगी कैसे इस ढक्कन के अंदर से निकल गई? आपके ढक्कन के अंदर से भी निकलेगी। कुकर का जो ढक्कन होता है एक बार क्लीन करके देखिए तो सही, आप खुद नोट करेंगे कि कितनी सारी गंदगी इसमें भरी हुई होती है। आप यहाँ पर देख भी पा रहे होंगे कि मैंने जो अभी क्लीनिंग की है ढक्कन की, कितने सारे काली काली सी गंदगी इसमें से निकली है। ये देखिएगा बहुत सारी। और कभी-कभी इसी चक्कर से गैस सही से कुकर में नहीं बन पाती है या फिर बहुत सारे हादसे हो जाते हैं, गैस नहीं निकल पाती है तो कुकर कभी-कभी फट भी जाता है, क्योंकि ये सारी चीज़ें हम ध्यान नहीं रखते हैं और कुकर को ऐसे यूज करते रहते हैं। तो छोटी-छोटी चीज़ों को ध्यान रखिएगा फ्रेंड, तभी आप सेफ भी रहेंगे और स्वस्थ भी रहेंगे। यहाँ पर देखिएगा कितनी सारी गंदगी इसके अंदर से निकली हुई है, ये देखिएगा। तो आशा करती हूँ फ्रेंड आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा फ्रेंड, और घंटी को दबाकर ऑल पर सेट भी कीजिएगा ताकि जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूँ उसकी सूचना आपको सबसे पहले मिले। फिर मिलूंगी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।